आलो फ्रेंड्स राधिरादे जैसरी कृष्णा कैसे आप सब आज हम पाच नंबर के लड़ो गोपाल जी के लिए ड्रेस पनाएंगे ड्रेस पनाने के लिए हमने ओरिंज कलर का फैबरिक लिया है इसके लंबाई हमने 30 इंच रखी है चोड़ाई हमने इसके पोने 5 इंच हमने इसके उता की थरी साइद्स को फोल्ड करके ले लिया है पल्तेंगे और हम इसके अंदर प्लेट्स टालेंगे हमें डेडे 15 इंच के गैप पे प्लेट्स टाल नहीं है पास-पास में तो चले प्लेट्स टाल लेते हैं हमने प्लेट्स टाल के ले लिया है अब देखें हमने प्लेट्स को कितने सुन्दर तरीके से डाला है अब हम इसे साइड में करेंगे हुड़ी रे लमबाई हमने साभ्य छो इनच लगाना है अब हम इसे नीचे से कटिंग अब निशान लगाएंगे हमने देखें olsun post 1 मारा के लीना हमें देखेंसे उपरकी साइड में अब इनच लगाना है अब हम इसके कटिंग कर लेंगे हमने कटिंग करके ले लिया है अब हमें जो साइड में है ये हमारी बाजू है इनको फोल्ड देंगे दोनों को देखे बिल्कुल ऐसे करते हुए तो चले फोल्ड देते हैं हमने दोनों बाजू को फोल्ड करके ले लिया है अब हमें इसे बीच में सिप करना है और ऐसे फोल्ड कर लेना है अब हमें इसके बीच में निशान लगाना है फोल्ड देंगे और चोक की हेल्ड से बीच में निशान लगा लेंगे हलका हलका बाद में इसे डार कर देंगे देखे हमने डार कर लिया है हलका सा निशान पीछे भी लगा लेंगे अब हमें सिर्फ आगे वाले पीस की कटिंग करनी है पीछे वाले पीस की कटिंग नहीं करेंगे हमने कटिंग करके ले लिया है और जो ये हमने बाजू की कटिंग की थी यहां से हम यहां पे सिलाई दे देंगे हमने सिलाई लगा के ले लिया है दोनों साइट पे अब हम टोप को सिधा करेंगे हमने टोप को सिधा करके ले लिया है अब हमें इसकी जो ये बीच में कटिंग की थी इस वाले पार्ट को नीचे के साइट पे फोल्ड देंगे पूरे पार्ट को तो चलिए फोल्ड देते हैं हुदी रीड़ी करेंगे हुदी रेड़ी दे करने के लिए के लिएज भी पांच इन्च रखी है चुडाई हमने पनेट तीन इन्च रखी है हम इसे आगे से फॉल्ड देंगे हमने फोल्ड करके ले लिया है अब हमें इसे उपर से देखे उल्टी साइड पे फोल्ड देना है अंदर हमारी सीधी साइड है और जहां फोल्ड दिया है वो आगे की साइड रखेंगे पीछे की साइड पे हमने ऐसे गोल निशान लगा लेना है अब हमें यहां सिलाई देनी है हमने यहां पे सिलाई लगा के ले लिया है जो पीछे एक्स्टर फैब्रिक है उसकी हम कटिंग करेंगे हमने कटिंग करके ले लिया है अब हम हुड़ी को सीधा करेंगे देखे कितनी प्यारी हुड़ी बनी है अब जो हुड़ी का बीच वाला पार्ट है इसे पकड़ेंगे और जो टोप है उसका मिडल से पकड़ना है और देखे पूरी हुड़ी को ऐसे करते हुए अटैच करेंगे हमारा टोप रेडी हो गया है अब हम टोप को सकल्ट के साथ में अटैच करेंगे झाल झाल हमाई ड्रेस बनके बिल्कुल रेडी हो गई है अब हम लड़ू गोपाल जी को पहनाएंगे यह हमारे पाँच रमबर के लड़ू गोपाल जी है दिखें ड्रेस कितनी प्यारी लग रही है थैंक यू फोर वाचिंग दिस वीडियो